मेरी सब्सक्राइबर जो हरियाणा से हैं उनकी एक रिक्वेस्ट आ रही थी ये चीज़ें जानने की कि प्रेगनेंसी के अंदर बार-बार यूरिन जाना, इसका बच्चे के ऊपर कैसा असर पड़ता है। साथ ही में ओल्ड वाइफ्स की जो बातें होती हैं कि महिला कम या ज़्यादा या बार-बार या हर 10 या 15 मिनट पे यूरिन जाती है, तो आखिर ये किसका संकेत है। गाइस, इस वीडियो को बहुत क्लियर वे में मैंने बताया है चीज़ों को, अपने साथ जो एक्सपीरियंस हुआ, जो ओल्ड वाइफ्स की बातें मुझ में जितना प्रतिशत सच हुई वो भी बताऊंगी। साथ में मेरी कुछ सब्सक्राइबर ने किन चीज़ों को अनुभव किया उसे भी बताया जाएगा और यूरिन के अंदर कुछ चेंजेस के ऊपर बात की जाएगी, यूरिन के कलर के ऊपर बात की जाएगी। और साथ ही साथ में अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो पूरी प्रेगनेंसी कह सकते हैं कि कुछ ऐसे मैं टिप्स दूंगी जिससे बच्चे को कभी भी इन्फेक्शन नहीं होगी। जहां जिस एरिया से आप यूरिन पास करते हो वहां से बहुत नज़दीक होता है आपका बच्चा, काफ़ी कह सकते हैं 1 या 2 इंच के डिस्टेंस पे होता है, जिस वजह से इन्फेक्शन लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बताऊंगी कुछ ऐसे तरीके जिससे आप हमेशा हेल्दी रहेंगी और अपने बच्चे को भी स्वस्थ रखेंगी। लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा। हे गाइस, मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ बात करते हैं यूरिन के टाइप्स की। आमतौर पे महिलाओं का यूरिन 2 टाइप का होता है प्रेगनेंसी के अंदर, या तो एक लाइट कलर का यूरिन या डार्क येलो कलर का यूरिन। और जिन भी महिलाओं का लाइट कलर का यूरिन है उनकी प्रेगनेंसी हेल्दी चल रही है, क्योंकि आप पर्याप्त मात्रा में पानी की मात्रा लेती हैं। अब बात करते हैं जिन महिलाओं की यूरिन डार्क कलर की होती है, डार्क येलो कलर की, इनके साथ ये समस्या है कि ये पानी की मात्रा कम ले रही है, कम क्वांटिटी के अंदर, मतलब देखा जाए एक तरह से तो 8 से 10 ग्लास भी एक दिन में वो पानी की मात्रा नहीं ले रही है, जिस वजह से यूरिन जो है वो डार्क कलर का होते जा रहा है, यूरिन का पीएच लेवल बढ़ रहा है। हालांकि इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रेगनेंसी ठीक होती है, लेकिन बच्चे को पानी की कमी हो सकती है। ये एक ऐसा संकेत है जो दिखाता है कि आप पानी की जो मात्रा है वो बहुत ही कम ले रही हैं। तो जो मेरी सब्सक्राइबर हैं उनके साथ ये समस्या आ रही है बार बार यूरिन जाने की, खासकर प्रेगनेंसी के कह सकते हैं कि छठे सातवें महीने से 10 से 15 मिनट पे जाना पड़ रहा है। तो इसका बच्चे के ऊपर अगर असर की बात करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि सही मायनों में बात की जाए तो यहाँ मैं एक तस्वीर लगा रही हूँ, जिस हिसाब से देखेंगे कि माँ के पेट को पूरी तरीके से बच्चे ने ऑक्यूपाई कर लिया है। नीचे है ब्लेडर, ब्लेडर पे भी इतना ज़्यादा प्रेशर होता है बच्चे का, ब्लेडर चिपटा हो जाता है, जिस वजह से आपको बार-बार यूरिन जाने की समस्या होती है।
ये किसी तरह की कोई बीमारी नहीं है, इससे बच्चे को किसी तरह की समस्या भी नहीं होगी, तो आपको डरने और घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ये एक नेचुरल प्रक्रिया है, लगभग सभी महिलाओं के साथ ये सेम चीज़ें होती है। और जिस टाइम जब आप डिलीवरी के लिए जाते हो ना, 36 वीक के ऊपर हो जाता है या लेबर पेन आ रहा होता है, उस टाइम में तो लगेगा कि हर 2 मिनट पे आपको यूरिन जाना है, ऐसा लगता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें होती है। गाइज I think video के अंदर मैंने क्लियर वे में बता दिया कि बार-बार यूरिन आना कोई, अ, अ, समस्या नहीं है। और जब एक बार आपकी डिलीवरी हो जाएगी ना, तो डिलीवरी के 1 या 2 दिन बाद ये जो प्रॉब्लम है ना बार-बार यूरिन जाने वाली, ये बिल्कुल ठीक हो जानी है। चलिए गाइज, मिलती हूँ आप सबसे मैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे कमेंट कर देना कि हर कितने टाइम पे आप बार-बार यूरिन जा रही हैं। थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में आप चीज़ों को लिखेंगे जिससे कुछ महिलाओं की मदद हो पाएगी। मिलती हूँ आप सबसे मैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, एक चीज़ मैं यहाँ पे भूल गई, अ, जैसे कि इन्फेक्शन की मैंने बात की थी। इन्फेक्शन किन महिलाओं को लगती है, कब लगती है? जब भी आप यूरिन पास करने जाती हैं, उस एरिए को आप पानी से, साफ पानी जो आता है टंकी में नल से, उस पानी से धोइए इन हिस्सों को और टॉवेल से हमेशा ड्राई करके रखिए। अगर ये इस हिस्से में अगर पानी की मात्रा रहेगी, जिस वजह से इन्फेक्शन पहुंचने की चांसेस होती है। और आप अपने डिस्चार्ज को लगातार देखते रहिए। जो डिस्चार्ज वाइट डिस्चार्ज आ रहा है हमेशा वाइट आना चाहिए। अगर ग्रीन डिस्चार्ज आ रहा है या येलो डिस्चार्ज या रेड डिस्चार्ज आ रहा है तो वो खतरे की घंटी हो सकती है। तब आपको अपने क्या करना है, डॉक्टर से मिलना है। मिलती हूँ गाइस कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।